Population Genetics के अंदर क्या होता है, किसी एक निश्चित पॉपुलेशन की जीन्स की हेरिडिटी की जो स्टडी करते हैं उसको अपन पॉपुलेशन की Genetics बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो टर्म हो गई, एक पॉपुलेशन और एक Genetics. तो पॉपुलेशन की अगर इकोलॉजिकली अपन डेफिनेशन देखें तो यहाँ पर होता है कि एक निश्चित पर्टिकुलर एरिया के अंदर एक टाइम के अंदर सेम स्पीसीज के जो इंडिविजुअल्स का ग्रुप होता है उसको अपन पॉपुलेशन कह सकते हैं। और इस पॉपुलेशन के अंदर जो जीन्स है, किसी एक करेक्टर को लेके एक बार बात करें अपन, तो कि मान लीजिए किसी कलर कोडिंग का जीन है, ठीक है, तो इस कलर कोडिंग की जीन की साइंटिफिक स्टडी करें और ये एक जनरेशन से किसी भी पॉपुलेशन में नेक्स्ट वाली जनरेशन में किस तरीके से ट्रांसफर हो रहा है इसकी स्टडी करें, तो वो हो गई Genetics. और यहाँ पर दोनों टर्म को मिला के बात करते हैं अपन Population Genetics. तो इस वाले जो वीडियो है उसके अंदर आप अपन बात करेंगे जो जीन होती है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी, और एक होता है एलील फ्रीक्वेंसी। इन दोनों से ही इस वाले टॉपिक से क्वेश्चन बनते हैं। तो बात करें कि जो एलील्स होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी प्लस में किस तरीके के कितने टाइप के एलील सिंगल करेक्टर को लेके मिलते हैं, उनके कितने कॉम्बिनेशन बनते हैं, उसको बोलते हैं अपन जीनोटाइप। तो जीनोटाइप की फ्रीक्वेंसी क्या हो सकती है और एलील की फ्रीक्वेंसी क्या हो सकती है किसी भी करेक्टर को लेके, तो उसको मतलब अपन जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी और एलील फ्रीक्वेंसी जानने से पहले यहाँ पर थोड़ी सी टर्मिनोलॉजी है उसको देख लेते हैं। जैसे कि क्रोमोजोम, क्रोमोजोम आपको पता ही है कि जो डीएनए होता है, डीएनए की कंडेंस फॉर्म होती है जो न्यूक्लियस के अंदर पाई जाती है, और एक थर्ड लाइक स्ट्रक्चर होती है। थर्ड मतलब यहाँ पर जो ऐसे एक तंतु लाइक फ्रेगमेंट की जो फ्रेगमेंट लाइक स्ट्रक्चर होती है उसको अपन क्रोमोजोम बोलते हैं। अब क्रोमोजोम के अंदर अपन बात करें तो एक टर्म आता है हेप्लोइड और डिप्लोइड, यानी कि हमारे अंदर इस तरीके की एक स्ट्रक्चर होती है, इसको बोलते हैं अपन सिंगल क्रोमोजोम, ठीक है। इस तरीके की स्ट्रक्चर को बोलते हैं अपन सिंगल क्रोमोजोम। और इस तरीके से एक और उसका होमोलोगस, होमोलोगस टर्म की बात करें तो एक होता है होमोलोगस, ठीक है, एक होता है हेटेरोलोगस, ठीक है। होमोलोगस की अपन नॉर्मली बात करें तो इसको बोलते हैं अपन सेम टाइप के, ठीक है। हेटेरोलोगस में बोलते हैं कि डिफरेंट टाइप के, ठीक है। तो यहाँ पर क्रोमोजोम के लिए अगर अपन होमोलोगस की बात करें तो यानी कि इस वाले क्रोमोजोम पर जिस करेक्टर को लेके जीन्स होंगे इसके होमोलोगस क्रोमोजोम पे सेम टाइप के जीन्स होंगे, भले ही वो कंडीशन में दूसरे हो, एक्सप्रेशन होने में उनका एक्सप्रेशन अलग हो, डोमिनेंट हो सकता है, रिसेसिव हो सकता है, उसकी भी अपन बात करेंगे। तो जो एक क्रोमोजोम होता है उसके सेम टाइप के जीन्स, सेम करेक्टर को डिसाइड करने वाले जीन्स का सेकंड क्रोमोजोम होता है, उसको बोलते हैं होमोलोगस क्रोमोजोम। और ये इस तरीके से पेयर के रूप में पाए जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से पेयर के रूप में पाए जाते हैं। तो एक क्रोमोजोम तो मिलता है अपने को एक पेरेंट से, भले वो मदर हो चाहे फादर हो, और सेकंड वाला क्रोमोजोम मिलता है सेकंड वाले पेरेंट से, ठीक है, सेकंड वाला जो क्रोमोसोम होता है वो सेकंड पेरेंट से मिला हुआ होता है। तो इस तरीके से एक क्रोमोसोम का होमोलोगस क्रोमोसोम भी होता है। ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं अपन डिप्लोइड। और सिंगल क्रोमोसोम जिनके अंदर होता है उनको बोलते हैं अपन हैप्लोइड। तो इस तरीके से अगर अपन ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमंस के अंदर 22 प्लस एक पेयर होता है सेक्स क्रोमोसोम का, ठीक है, 22 होते हैं यहाँ पर पर्टिकुलर नंबर्स वाले क्रोमोसोम जो बाकी के सारे करेक्टर्स को डिसाइड करते हैं सेक्स को छोड़कर, ठीक है। तो इनको बोलते हैं अपन ऑटोजोम्स, ऑटोजोम क्रोमोसोम बोल देते हैं इन 22 को। तो बाकी जो एक पेयर होता है जो अपने अंदर सेक्स को डिसाइड करता है कि मेल का फॉर्मेशन होना है या फिर फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का फॉर्मेशन होना है, उस पेयर को बोलते हैं अपन एलोजोम पेयर, ठीक है। तो यहाँ पर 22 पेयर्स तो ऑटोजोम्स के हो गए जिनके अंदर एक एक क्रोमोसोम तो ये होमोलोगस कंडीशन में पाए जाते हैं, एक एक तो मदर की साइड से मिलते हैं और एक एक फादर की साइड से मिलते हैं यहाँ पर। और जो सेक्स क्रोमोसोम का पेयर होता है अगर वो फीमेल होगा तो उसके अंदर एक्स एक्स होगा और अगर वो मेल होगा तो उसके अंदर एक्स वाई होगा। जिसके अंदर यहाँ पर हेरिडिटी की बात करें तो अगर एक्स एक्स होगा तो ये, उम, फीमेल होगी, एक यहाँ पर फादर की साइड से मिलेगा, एक मदर की साइड से मिलेगा। और यहाँ पर अगर एक्स वाई होता है, मेल का फॉर्मेशन होता है यहाँ पर, तो जो एक्स वाला होता है वो मदर की साइड से मिलता है और जो वाई वाला होता है वो फादर की साइड से मिलता है। तो इसको बोल देते हैं, जो एक्स एक्स होगा उसको तो अपन होमोलोगस बोल देते हैं क्योंकि सेम वाला पेयर है, और जो एक्स वाई होगा उसको हेटेरोलोगस भी बोल सकते हैं, हेटेरोजाइगस भी बोल सकते हैं अपन, ठीक है। अब अगर अपन बात करें यहाँ पर तो क्रोमोसोम के अंदर क्या होता है ना, इस तरीके से जो डीएनए होता है वो एक हिस्टोन प्रोटीन होती है, जो हिस्टोन प्रोटीन से यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव टाइप के बॉन्ड्स का फॉर्मेशन करता है। और फिर ये हिस्टोन प्रोटीन है इस तरीके से एक मतलब तंतु का फॉर्मेशन करती है जिसके अंदर डीएनए बहुत ज़्यादा, अ, कंडेंस फॉर्म में होता है, उसको न्यूक्लियोसोम बोलते हैं, ठीक है। और ये न्यूक्लियोसोम फिर वापस इस तरीके से कुंडलित एकदम इस तरीके से यूक्रोमेटिन होकर और ज़्यादा कंडेंस हो जाता है, जो कि क्रोमोसोम का फॉर्मेशन करता है इस तरीके से कंडेंस होके। तो यहाँ पर जो डीएनए है वो हिस्टोन प्रोटीन के साथ बॉन्ड बनाकर यहाँ पर जो है इस तरीके से हिस्टोन प्रोटीन होती है राउंड शेप की, और उसके ऊपर डीएनए इस तरीके से कुंडलित होकर कंडेंस हो जाता है। तो ये नॉर्मल सेल्स के अंदर क्या होता है ना, हिस्टेन, हिस्टोन प्रोटीन होती है। लेकिन बात करें स्पर्म सेल्स की अगर अपन, तो स्पर्म सेल्स के अंदर क्या होता है ना, ये डीएनए और ज़्यादा कंडेंस फॉर्म में होने की रिक्वायरमेंट होती है। तो वहाँ पर जो हिस्टोन प्रोटीन है वो एक स्केफोल्ड प्रोटीन होती है जिससे रिप्लेस कर दिया जाता है। यानी कि जो स्केफोल्ड प्रोटीन होती है वो और ज़्यादा कंडेंस कर देती है, यानी कि जो स्पर्म की स्ट्रक्चर होती है उसके अंदर डीएनए को, अ, मतलब और ज़्यादा कंडेंस फॉर्म में कर देती है, उसको बोलते हैं अपन स्केफोल्ड प्रोटीन, ठीक है। यहाँ तक ठीक है। अब अगर बात करें अपन नॉर्मली बात करते हैं कि जीन की, मान लिया अपन ने ये क्रोमोसोम देखा था इस तरीके से, ये क्रोमोसोम हो गया, ये इसका होमोलोगस क्रोमोसोम हो गया सेकंड वाला, ठीक है, यहाँ पर ये एक क्रोमोसोम है और ये इसका होमोलोगस, यानी एक पेयर यहाँ पर क्रोमोसोम का है हमारे पास में। तो यहाँ पर क्रोमोसोम में बना कौन रहा था, डीएनए, ठीक है, डीएनए यहाँ पर क्रोमोसोम का फॉर्मेशन कर रहा था। तो डीएनए का एक निश्चित बेस पेयर का फ्रेगमेंट होता है, यानी कि मान लीजिए कि वो यहाँ पर 100 बेस पेयर का डीएनए है, उसके बाद में जो डीएनए है उसके अंदर स्टॉप कोडोन आ जाते हैं, स्टॉप कोडोन को मतलब डिकोड करने वाले बेस पेयर आ जाते हैं। तो एक बार बात करते हैं अपन कि 100 बेस पेयर वाला डीएनए है और ये यहाँ पर कोड करता है किसी आरएनए को, ठीक है, आरएनए को कोड कर दिया। फिर ये आरएनए से यहाँ पर राइबोसोम्स हैं वो एक प्रोटीन का डिकोड करते हैं, प्रोटीन बनाते हैं यहाँ पर, ठीक है। और ये प्रोटीन मान लेते हैं कि किसी भी ऑर्गेनिजम्स की यहाँ पर ग्रेडियंट बनाती है लंबाई का, या फिर बात करते हैं कलर का, मान लेते हैं अपन कि किसी भी ऑर्गेनिजम्स का यहाँ पर कलर डिसाइड करती है, ठीक है। तो ये क्या हुआ ना कि जो ये डीएनए का बेस पेयर था ये यहाँ पर आरएनए में कन्वर्ट हुआ और फिर प्रोटीन में हुआ और फिर कलर में। तो ये जो आरएनए का यहाँ पर 100 बेस पेयर वाला फ्रेगमेंट था इसको बोल सकते हैं अपन एक पर्टिकुलर जीन जो कि यहाँ पर कलर को डिसाइड करता है। तो ये अपने को एक पेरेंट से मिला कि मान लेते हैं कि फादर की साइड से मिला यहाँ पर। तो ये जगह क्या है, जिस जगह पे ये डीएनए का जो जीन है, कलर वाला जीन है, इस जगह पर है, तो इस जगह को बोलते हैं अपन लोकस, ठीक है, लोकस बोल दिया। और सेम क्रोमोसोम के ऊपर जो होमोलोगस क्रोमोसोम है मदर की साइड से मिला है, इस तरीके से ये बात करें अपन डिप्लोइड, डिप्लोइड ऑर्गेनिजम्स की, ठीक है। तो ये मदर की साइड से मिला है, तो इस वाले होमोलोगस क्रोमोसोम पे सेम लोकस पे, सेम लोकेशन पे यहाँ पर इसी कलर को डिसाइड करने वाला जीन मिलेगा अपने को, सेम डीएनए मिलेगा, सेम जीन बनाने वाला डीएनए, सेम डीएनए नहीं होगा वो। यहाँ पर उसके अंदर कुछ बेस पेयर्स का चेंजेज हो सकता है, जो यहाँ पर मान लीजिए कि कलर को थोड़ा अलग टाइप से डिसाइड करता है। यानी कि यहाँ पर मान लीजिए कि इधर फादर की साइड में जो डीएनए था वो यहाँ पर प्रोटीन बना रहा था और वो यहाँ पर फेयर कलर को डिसाइड कर रहा था, ठीक है, फेयर कलर को डिसाइड कर रहा था। लेकिन जो मदर की साइड में जो डीएनए था, पर्टिकुलर जीन था कलर को लेके, वो यहाँ पर है कि यहाँ पर ब्लैक कलर को डिकोड करता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया ना कि यहाँ पर जो फेयर कलर वाला डोमिनेंट होगा या तो, या फिर यहाँ पर ब्लैक कलर वाला डोमिनेंट होगा अकॉर्डिंग टू मेंडल बात करते हैं अपन। तो अगर यहाँ पर फेयर कलर वाला डोमिनेंट होगा तो यहाँ पर जो फादर की साइड से मिला है ये वाला ही एक्सप्रेस होगा। तो जो एक्सप्रेस होगा अपना जो इफेक्ट दिखाएगा उसको अपने डोमिनेंट बोल देते हैं। ये एक ही जीन के दो यहाँ पर प्रकार हो गए, दो यूनिट हो गई यहाँ पर, तो इन दोनों यूनिट्स को यहाँ पर एलील बोल देते हैं। ये एलील्स हैं एक पर्टिकुलर कलर को डिसाइड करने वाली जीन के, ठीक है। ये हो गए हमारे एलील्स।
वाला था यहाँ पर वो अपना इफेक्ट नहीं शो कर पा रहा है, यानी कि यहाँ पर फेयर कलर आ रहा था, तो फेयर कलर वाला एलील इस ब्लैक कलर वाले एलील के ऊपर यहाँ पर डोमिनेंट है, ठीक है, और ब्लैक कलर वाले को बोल दिया रिसेसिव। तो यहाँ पर डोमिनेंट और रिसेसिव वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता है और साथ में एलील और जीन वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता है। अब देखते हैं अपन जीन की डेफिनेशन, जैसा अपन ने देखा वैसा ही है क्या। जीन क्या है? एक basic physical and functional unit है जो एक जनरेशन से या फिर बात करें कि एक सेल से नेक्स्ट सेल के अंदर ट्रांसफर होता है, रेप्लिकेट होता है। और अगर ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म की बात करें तो वो हेरिडेटी, हेरिडेट बोलते हैं अपन उसको, आनुवांशिकी बोलते हैं कि एक जनरेशन से नेक्स्ट वाली जनरेशन में उस जीन को, उस कलर को कोड करने वाला जो डीएनए है वो ट्रांसफर हो गया। तो ये एक बेसिक यूनिट हो गई। ये क्या है? डीएनए से बनी हुई फ्रेगमेंट है और यहाँ पर ये प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है, ये भी अपन ने देख लिया। Many genes do not code protein. ऐसा नहीं है कि इस क्रोमोसोम पर पाए जाने वाले सारे ही जीन, मान लीजिए इस क्रोमोसोम पर दस टाइप के जीन हैं, ठीक है, तो इस तरीके से मान लीजिए कि यहाँ पर एक से दस टाइप के जीन है इस वाले क्रोमोसोम पर, तो ऐसा नहीं है कि जो दस के दस जीन हैं वो यहाँ पर प्रोटीन का फॉर्मेशन ही करेंगे। कुछ जो जीन्स हैं वो वेस्टिजियल भी हो सकते हैं यहाँ पर कि वो किसी तरीके का प्रोटीन नहीं बनाते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं कि यहाँ पर अपने बात कर लिया कि जरूरी नहीं है कि सारे जीन्स ही प्रोटीन का फॉर्मेशन करें। In human gene vary in size, यानी कि जीन्स का जो डीएनए होता है उस डीएनए की जो लेंथ है वो वेरी कर सकती है। कुछ बेस पेयर से लेकर यहाँ पर टू मिलियन बेस पेयर का फ्रेगमेंट डीएनए का एक जीन के अंदर हो सकता है, ठीक है। यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर है। एलील वाला अपन ने बात कर ही ली, एक बार फिर ओवरव्यू देख लेते हैं कि ये इसका होमोलोगस क्रोमोसोम है। ये मान लीजिए फर्स्ट क्रोमोसोम था और फर्स्ट क्रोमोसोम का एक पेयर था जो एक फादर की साइड से मिल रहा था, एक मदर की साइड से मिल रहा था, ठीक है। और यहाँ पर इस वाले लोकस पे, इस वाले लोकस पे कलर को डिसाइड करने वाले जीन्स थे और एक पेरेंट की तरफ से तो मिला था अपने को फेयर कलर वाला जीन और एक पेरेंट की तरफ से मिला था अपने को ब्लैक कलर वाला जीन्स। तो सेम यहाँ पर एक ही करेक्टर को डिसाइड करने वाले जीन दोनों क्रोमोसोम पे हैं, ठीक है, एक होमोलोगस क्रोमोसोम पे है। तो एक ही एलील के ये दोनों स्वरूप यहाँ पर हैं, तो इनको बोल देते हैं अपन एलील, यानी कि एक ही जीन के दो एलील हैं, जिनमें से मैंने बताया था कि एक डोमिनेंट था यहाँ पर और एक रिसेसिव था, यानी कि एक अपना इफेक्ट दिखा रहा था और एक अपना जो इफेक्ट है वो नहीं दिखा पा रहा था क्योंकि दूसरे वाला डोमिनेंट था। अब अगर अपन बात करें तो ये तो हो गई हेटेरोजीनस यहाँ पर।
हेटेरोजाइगस कंडीशन हो गई है एक जीन की, ठीक है। और यहाँ देखते हैं कि नेक्स्ट वाले क्रोमोसोम पे क्या हो सकता है, जो <clears throat> सेकंड सिचुएशन है वो क्या हो सकती है कि यहाँ पर भी फेयर कलर वाला जीन था और सेकंड पेरेंट से मिला वो भी फेयर कलर वाला यहाँ पर जीन था, तो ये जो दोनों एलील हैं वो सेम टाइप के थे, तो यहाँ पर होमोलोगस टाइप के हो सकते हैं, दोनों जीन्स को अपन होमोजाइगस यहाँ पर बोल सकते हैं। फिर आता है कि दोनों रिसेसिव भी हो सकते हैं, तो वो भी दोनों यानी कि दोनों ब्लैक कलर वाले यहाँ पर एलील हो सकते हैं, तो वो भी यहाँ पर होमोजाइगस आ गया। यानी कि अगर यहाँ पर <clears throat> फेयर कलर वाला एलील और ब्लैक कलर वाला साथ में था तब यहाँ पर फेयर कलर शो हो रहा था, तो अपन ने माना कि जो कैपिटल ए था वो फेयर दिखा रहा था और स्मॉल ए यहाँ पर ब्लैक दिखा रहा था। अगर दोनों साथ हेटेरोजाइगस कंडीशन में थे तब फेयर कलर अपने को मिल रहा था, ठीक है। तो ये जो कैपिटल ए है इसको बोल दिया अपन ने डोमिनेंट और स्मॉल को बोल दिया रिसेसिव, क्योंकि स्मॉल अपना जो इफेक्ट है वो दिखा नहीं पा रहा है और कैपिटल वाला अपना इफेक्ट यहाँ पर दिखा रहा है। ये जो कैपिटल और स्मॉल है वो अपन मेंडल के अनुसार यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। तो ये जो दोनों स्मॉल स्मॉल आ गए तो इनको बोल दिया अपन ने रिसेसिव, और दोनों यहाँ पर कैपिटल आ गए तो उनको बोल दिया अपन ने डोमिनेंट, ठीक है। यहाँ तक का कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो अपन देखते हैं डिप्लॉइड, जो कि अपन ने बात कर ली कि यहाँ पर जो सेम क्रोमोजोम था एक, उसका होमोलोगस क्रोमोजोम, ठीक है, जो कि अपने को दूसरे वाले पेरेंट की तरफ से मिला था, तो ये दोनों एक साथ में पाए जाते हैं। इस तरीके से जितने भी क्रोमोजोम हमारे अंदर पाए जाएंगे वो यहाँ पर डबल कंडीशन में होंगे, यानी कि जो एक नंबर का क्रोमोजोम होगा उसका भी डबल पेयर होगा यहाँ पर, सेकंड वाला क्रोमोजोम होगा उसका भी पेयर होगा यहाँ पर, थर्ड वाला क्रोमोजोम होगा वो भी पेयर वाली कंडीशन में होगा। तो इस तरीके का ऑर्गेनिजम्स जिसके अंदर एक ही क्रोमोजोम होमोलोगस कंडीशन में पाया जाता है, एक ही क्रोमोजोम दो तरीके से पाया जाता है, यानी कि एक पेयर पाया जाता है किसी भी क्रोमोजोम का, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं अपन डिप्लोइड। एक होता है हेप्लोइड, यानी कि उनके अंदर क्या होता है ना, एक ही क्रोमोजोम होता है। ऐसे कुछ बैक्टीरिया वगैरह जैसे न्यूरोस्पोरा है, उनके अंदर इस तरीके की कंडीशन होता है कि हेप्लोइड ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं उनको अपन। ये अगर अपन क्रोमोजोम की स्ट्रक्चर देखें तो उसके अंदर क्या होता है ना, एक तो शॉर्ट आर्म होती है और एक लॉन्ग आर्म होती है, ठीक है। इनको बोलते हैं अपन क्रोमेटिड। ये जो आर्म्स होती हैं इनको क्रोमेटिड बोलते हैं। एक क्रोमोजोम में दो आर्म्स होती हैं और एक पेयर के अंदर चार आर्म्स होती हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये आर्म मान लीजिए यहाँ पर ये एक आर्म है, एक क्रोमेटिड है और सेम टाइप का इसके होमोलोगस क्रोमोजोम पे आर्म है, ठीक है। इन दोनों को बोलते हैं सिस्टर क्रोमेटिड बोल देते हैं अपन, ठीक है, और इन दोनों को बोल देंगे यहाँ पर सिस्टर क्रोमेटिड, और ऊपर वाली दोनों आर्म्स को बोल देते हैं, क्योंकि ऊपर वाली दोनों आर्म्स में जीन है वो एक दूसरे के कॉपी हैं, एक दूसरे के एलील हैं, ठीक है, और नीचे वाली आर्म्स हैं उन पे भी एक दूसरे की कॉपीज है, एक ही जीन के दो दो एलील्स हैं, तो उनको बोल देते हैं अपन सिस्टर क्रोमेटिड। एक लॉन्ग आर्म एक शॉर्ट आर्म होगी, और जहाँ पर बीच में ये जुड़े हुए होते हैं दोनों क्रोमोजोम, उसको बोलते हैं अपन सेंट्रोमियर्स, ठीक है। ये सिंगल क्रोमोजोम हो गया, ये डिप्लेट कंडीशन में हो गया। ऑटोजोम और एलोजोम भी अपन ने देख लिया कि ऑटोजोम्स तो बोलते हैं जो बाकी नंबर के एक से ट्वेंटी टू तक के क्रोमोजोम होते हैं हमारी बॉडी के अंदर प्रत्येक करेक्टर को डिसाइड करने वाले क्रोमोजोम एक्सेप्ट सेक्स को, ठीक है, तो उनको बोल दिया अपन ने ऑटोजोम्स। और यहाँ पर मेल और फीमेल को डिसाइड करते हैं उस वाले पेयर को बोल दिया यहाँ पर एलोजोम, ठीक है। ठीक है, ये अपन ने बात कर ही लिया। अब बात करते हैं एलील फ्रीक्वेंसी जानने के लिए अपने को एक टर्म काम में लेनी पड़ेगी यहाँ पर कि ऑटोजोम और अपन जो सेक्स वाला बोला था अपने सेक्स क्रोमोजोम, उस पर अक्स अक्स होता है, और एक मेल की बात करी तो उसमें अक्स वाई होता है। तो यहाँ पर जो अक्स क्रोमोजोम होता है ना, वो तो लेंथ में बाकी ऑटोजोम्स की तरह ही होता है, अदर टाइप के जीन्स भी इसके अंदर होते हैं कि यहाँ पर सेक्स को डिटरमाइन करने वाले जीन्स तो हैं ही हैं, प्लस में बाकी के और भी जीन होते हैं। लेकिन जो वाई क्रोमोजोम होता है कि मान लीजिए मेल कंडीशन है यहाँ पर और वाई क्रोमोजोम है, तो वाई क्रोमोजोम के अंदर क्या होता है ना कि यहाँ पर दो से चार टाइप के जीन्स ही होते हैं जो कि मेनली यहाँ पर सेक्स को डिटरमाइन करने वाले जीन्स ही होते हैं, ठीक है। तो अपन इसको मान लेते हैं कि कोई भी जीन अगर सेक्स के अलावा अपन देखते हैं कि मेल और फीमेल में है और वो अक्स क्रोमोजोम पे है, तो उसको अपन अक्स लिंक्ड ही बोलते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पर जो एलोजोम्स के जीन्स होते हैं उनको अक्स लिंक्ड जीन्स बोलते हैं, क्योंकि वाई क्रोमोजोम होता है उस पर ज़्यादा जीन नहीं होते हैं, कुछ ही जीन होते हैं जो यहाँ पर मेल और फीमेल को डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो ऑटोजोम एलील हो गए एक से ट्वेंटी टू जो क्रोमोजोम थे हमारे, उनके ऊपर पाए जाने वाले जीन्स, ठीक है, उनको बोल दिया ऑटोजोम एलील्स, एक ही जीन के दो स्वरूप जिनको अपन ने एलील बोला था, ठीक है। और एलील ऑफ एक्स लिंक्ड जिनको बोल दिया अपन ने एक्स लिंक्ड। अब जैसे कि अपन डिप्लॉइड पॉपुलेशन के अंदर किसी भी यहाँ पर एलील का या फिर जीन की स्टडी करते हैं तो यहाँ पर एक जीन है, ठीक है, ये एक जीन के दो एलील हो गए, ठीक है, एलील फर्स्ट और एलील सेकंड, ठीक है। तो किसी भी पॉपुलेशन के अंदर अपन बात करें कि कितने टाइप के यहाँ, कितनी यहाँ पर संख्या के अंदर इंडिविजुअल्स हैं, तो उनके अंदर अपन एलील ज्ञात करें कि एलील कितने एलील हो सकते हैं, फ्रीक्वेंसी बाद में ज्ञात करेंगे अपन कितने एलील हो सकते हैं। तो यहाँ देखिए कि दस इंडिविजुअल्स हैं, तो उनके अंदर कलर को डिकोड करने वाले एक जीन के दो एलील कंसिडर कर रहे हैं, क्योंकि डिप्लॉइड अपन ने पॉपुलेशन ली है, तो यहाँ पर दो से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक ही जीन के कितने एलील हो गए, ट्वेंटी जीन्स हो गए। तो इसको अगर अपन फॉर्मूले के रूप में लिखें यहाँ पर तो लिख सकते हैं कि इंडिविजुअल इंटू टू, इस तरीके से डिप्लॉइड पॉपुलेशन की तो ऐसे कर लेंगे। अगर पॉपुलेशन यहाँ पर ट्रिप्लॉइड होगी तो यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, और यहाँ पर टेट्राप्लॉइड होगी तो यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई कर देंगे अपन, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये तो अपन ने एलील ऑफ ऑटोजोम्स की नंबर जानने के लिए कर लिया, लेकिन अक्स लिंक की बात करें तो यहाँ पर क्या करेंगे कि मान लीजिए कि यहाँ पर सौ इंडिविजुअल है, सौ लोगों की पॉपुलेशन है, और उसके अंदर भी अगर अपन बात करें तो नॉर्मली देखने के लिए कि यहाँ पर मेल और फीमेल का रेशियो है एक एक का, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया ना कि पचास तो मेल हो गए और पचास ही फीमेल हो गए। अब अक्स लिंक्ड बात की है तो यहाँ पर फीमेल्स के अंदर तो क्या होगा ना, फीमेल्स के अंदर तो अपन उसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। दो से मल्टीप्लाई किया तो क्या हुआ, इनके अंदर तो सौ आ गए यहाँ पर। लेकिन मेल्स के अंदर क्या करेंगे, मेल्स के अंदर तो एक ही एक्स क्रोमोसोम होता है, दूसरा तो वाई होता है, तो यहाँ पर जितने यहाँ पर मेल्स हैं उतने ही एक्स लिंक्ड एलील होंगे, यानी एक्स क्रोमोसोम पर पाए जाने वाला एलील जितना यहाँ पर मेल की संख्या है उतने ही एलील होते हैं, क्योंकि एक क्रोमोसोम सिंगल ही होगा, दूसरा तो वाई हो जाएगा, और दूसरा भी अगर यहाँ पर एक्स आ गया तो फिर वो मेल नहीं फीमेल हो जाएंगी, टोटल सौ फीमेल्स हो जाएंगी और सौ के अंदर डबल कर देंगे तो यहाँ पर दो सौ एलील्स हो जाएंगी। लेकिन पचास यहाँ पर मेल है और पचास फीमेल है, तो यहाँ पर अपन फीमेल्स को तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सौ एलील आ गए, और मेल्स के अंदर पचास क्रोमोसोम ही एक्स वाले हैं तो यहाँ पर पचास ऐड कर देंगे, तो इस तरीके से एक्स लिंक्ड होंगे वो डेढ़ सौ हो जाएंगे। और अगर ये ही सौ की पॉपुलेशन यहाँ पर ऑटोजोम्स वाली होती, किसी ऑटोजोम क्रोमोसोम पे अगर अपने को एलील्स की संख्या यहाँ पर ज्ञात करनी होती तो उसको अपन सौ इंटू टू कर देते डिप्लॉइड पॉपुलेशन के लिए, तो यहाँ पर एलील्स के नंबर कितने हो जाते, टू हंड्रेड हो जाते। अपने बात की ट्रिपल यहाँ पर ट्रिप्लॉइड पॉपुलेशन होगी तो उसको अपन तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, और यहाँ पर अगर टेट्राप्लॉइड होगी तो यहाँ पर उसको अपन चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर इंडिविजुअल्स की संख्या है। तो इस तरीके से एलील्स के नंबर तो अपन देख लेंगे, लेकिन इनकी फ्रीक्वेंसी किस तरीके से आ रही है पूरी पॉपुलेशन के अंदर उसको देखते हैं अपन नेक्स्ट वाले पार्ट में। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट में नेक्स्ट वीडियो के साथ में। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन neet में बनते हैं और नेट लाइफ साइंस के अंदर यहाँ से एक से दो क्वेश्चन डेफिनेटली है, तो अपन जो मोस्ट मोस्ट टॉपिक्स है उनके यहाँ पर वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड कर लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।